Hello students, R G studio channel में आपका हार्दिक स्वागत है। मेरा नाम राहुल है, मैं एक टीचर हूँ। इस वीडियो में मैं आपको तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों की जानकारी देने जा रहा हूँ, जो कि उत्तराखंड और अन्य स्टेट्स के लिए स्टाफ नर्स के लिए प्रवेश परीक्षा होती है उसके लिए, बी एस सी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा, नीट प्रवेश परीक्षा, पैरामेडिकल एंट्रेंस एग्जाम, इन सभी के लिए वीडियो बहुत अधिक उपयोगी है। और जो कैंडिडेट्स विभिन्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, staff nurse, B S C nursing, paramedical, A N M, G N M और अन्य competitive exam, T E T, S S C, bank, railway, group C, group D, yoga entrance exam, M P H entrance exam आदि की तैयारी कर रहे हैं और इसके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पी डी एफ नोट्स लेना चाहते हैं, ऑनलाइन कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हैं, वो nine four one one five one three nine seven four पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी के लिए एक WhatsApp group बना रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो मिलते रहें और विभिन्न जॉब्स और एडमिशंस के लिए जो नए अपडेट्स आते हैं उसकी जानकारी मिलती रहे। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पे इससे पहले की वीडियो में क्वेश्चन नंबर वन से लेकर थर्टी तक बताए गए हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी वन से स्टार्ट है। पहला क्वेश्चन है, क्रेमिस्टर मांसपेशी का कार्य है। क्रेमिस्टर मांसपेशी का कार्य क्या है? ऑप्शन ए वृषण को ऊपर उठाना, बी वृषण को नीचे करना, सी अंड को ऊपर उठाना, डी अंड को नीचे करना। सही उत्तर है वृषण को ऊपर उठाना। क्रेमिस्टर मांसपेशी का कार्य होता है वृषण को ऊपर उठाना। वृषण को ऊपर उठाना क्रेमिस्टर मांसपेशी का कार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एब्डोमेन की मांसपेशी है। एब्डोमेन की मांसपेशी कौन सी है? ऑप्शन है deltoid, triceps, rectus abdominis, biceps. सही उत्तर है रेक्टस एब्डोमिनस। एब्डोमेन की मांसपेशी रेक्टस एब्डोमिनस है। रेक्टस एब्डोमिनस एब्डोमेन की मांसपेशी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृषण टेस्टस की मांसपेशी है। ऑप्शन है डेल्टाइड, बाइसेप्स, ट्राइसेप्स, क्रेमिस्टर। सही उत्तर है क्रेमिस्टर। वृषण टेस्टस की मांसपेशी क्रेमिस्टर है। क्रेमिस्टर वृषण टेस्टस टेस्ट टेस्टस की मांसपेशी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्वचा की बाहरी सतह पर तथा रुधिर वाहिनियों की बाहरी सतह किस उपकला की बनी होती है? त्वचा की बाहरी सतह पर तथा रुधिर वाहिनियों की बाहरी सतह किस उपकला की बनी होती है? ऑप्शन है सल्की उपकला, स्तंभी उपकला, घनाकार उपकला, ग्रंथिल उपकला। सही उत्तर है सल्की उपकला। त्वचा की बाहरी सतह पर तथा रुधिर वाहिनियों की बाहरी सतह सल्की उपकला की बनी होती है। तो जो त्वचा की बाहरी सतह होती है और रुधिर वाहिनियों की जो बाहरी सतह होती है वह सल्की उपकला की बनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेफड़ों की वायु कोशिकाएं किस उपकला ऊतक की बनी होती हैं? फेफड़ों की जो वायु कोशिकाएं होती हैं वो किस उपकला ऊतक की बनी होती हैं? ऑप्शन है सल्की उपकला, स्तंभी उपकला, ग्रंथिल उपकला, रोमाभी उपकला। सही उत्तर है सल्की उपकला।
फेफड़ों की वायु कोष्ठिकाएं सल्की उपकला जो उपकला है उसके उत्तक की बनी होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्वचा की तेल ग्रंथियां स्वेद ग्रंथियां किस प्रकार की ग्रंथियां हैं? त्वचा की जो तेल ग्रंथियां स्वेद ग्रंथियां होती है वो किस प्रकार की ग्रंथियां हैं? ऑप्शन है नालिकाकार कूप ग्रंथियां, कूप ग्रंथियां, एक कोशिकीय ग्रंथियां, नालिकाकार एक कोशिकीय ग्रंथियां। सही उत्तर है नालिकाकार कूप ग्रंथियां। त्वचा की तेल ग्रंथियां स्वेद ग्रंथियां जो हैं ये नालिकाकार कूप ग्रंथियां होती प्रकार की ग्रंथियां हैं। तो बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। त्वचा की जो तेल ग्रंथियां हैं, स्वेद ग्रंथियां हैं, ये जो ग्रंथियां होती हैं ये नालिकाकार कूप ग्रंथियां होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये स्तंभाकार कोशिकाएं वृषण व अंडाशय की भीतरी सतह पर पाई जाती हैं, कहलाती हैं। तो जो स्तंभाकार कोशिकाएं वृषण व अंडाशय की भीतरी सतह पर पाई जाती हैं वो क्या कहलाती हैं? ऑप्शन है तंत्रिका संवेदी उपकला, जनन उपकला, घनाकार उपकला, सल्की उपकला। सही उत्तर है जनन उपकला। ये स्तंभाकार कोशिकाएं वृषण व अंडाशय की भीतरी सतह पर पाई जाती हैं वो जनन उपकला कहलाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयोजी उत्तक कनेक्टिव टिश्यू का निम्न द्वारा निर्माण होता है। संयोजी उत्तक कनेक्टिव टिश्यू का किसके द्वारा निर्माण होता है? ऑप्शन है एक्टोडर्म, मेसोडर्म, एंडोडर्म, उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है मेसोडर्म। संयोजी उत्तक कनेक्टिव टिश्यू का जो निर्माण होता है वो मेसोडर्म के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो न्यूरॉन के मध्य जंक्शन को क्या कहते हैं? दो न्यूरॉन के मध्य जो जंक्शन होता है उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन है डेंड्रॉन, तंत्रिका का तंत्रिकाक्ष, अंतर्ग्रथन, सिनेप्टिक। सही उत्तर है अंतर्ग्रथन। दो न्यूरॉन के मध्य जंक्शन को अंतर्ग्रथन कहते हैं। दो न्यूरॉन के मध्य जो जंक्शन होता है उसे अंतर्ग्रथन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में लाल रुधिर कणिकाओं की संख्या का अधिक होना कहलाता है। मनुष्य में लाल रुधिर कणिकाओं की संख्या का अधिक होना क्या कहलाता है? ऑप्शन है polycythaemia anaemia, pernicious anaemia, sickle cell anaemia. सही उत्तर है पोलीसाइथीमिया। मनुष्य में लाल रुधिर कणिकाओं की संख्या का अधिक होना पोलीसाइथीमिया कहलाता है। अगर मनुष्य में लाल रुधिर कणिकाओं की संख्या अधिक होती है तो उसे पोली पोलीसाइथीमिया कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ी श्वेत रुधिर कणिका डब्ल्यू बी सी है। सबसे बड़ी श्वेत रुधिर कणिका डब्ल्यू बी सी कौन सी है? ऑप्शन है न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल, बेसोफिल, मोनोसाइट्स। सही उत्तर है मोनोसाइट्स। सबसे बड़ी श्वेत रुधिर कणिका W B C white blood cell सबसे बड़ी जो होती है ये मोनोसाइट्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में लाल रुधिराणु आर बी सी का जीवन काल है। मनुष्य में लाल रुधिराणु आर बी सी का जीवन काल कितना है? ऑप्शन है बारह से चौदह दिन, बी नब्बे से एक सौ बीस दिन, सी साठ से सौ दिन, डी पिछहत्तर से अस्सी दिन। सही उत्तर है नब्बे से एक सौ बीस दिन। मनुष्य में लाल रुधिराणु आर बी सी का जीवन काल नब्बे से एक सौ बीस दिन होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलर्जी व परजीवी संक्रमण में कौन से डब्ल्यू बी सी की संख्या बढ़ जाती है? एलर्जी व परजीवी संक्रमण में कौन से व्हाइट ब्लड सेल्स की संख्या बढ़ जाती है? ऑप्शन है न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल, बेसोफिल, लिम्फोसाइट। सही उत्तर है इओसिनोफिल। एलर्जी व परजीवी संक्रमण में जो व्हाइट ब्लड सेल्स इओसिनोफिल होते हैं इनकी संख्या बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस व्हाइट ब्लड सेल में हिस्टामिन की अधिकता पाई जाती है? कौन सा व्हाइट ब्लड सेल है जिसमें कि हिस्टामिन की अधिकता पाई जाती है? ऑप्शन है न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल, बेसोफिल, मोनोसाइट। सही उत्तर है बेसोफिल। हिस्टामिन की जो अधिकता है ये बेसोफिल में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेन्युलोसाइटस में सर्वाधिक संख्या किसकी होती है? ग्रेन्युलोसाइटस ग्रेन्युलोसाइटस में सर्वाधिक संख्या किसकी होती है? ऑप्शन है न्यूट्रोफिल की, इओसिनोफिल की, बेसोफिल की, लिम्फोसाइट्स की। सही उत्तर है न्यूट्रोफिल की। ग्रेन्युलोसाइट्स में सर्वाधिक संख्या न्यूट्रोफिल की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ल्यूकोसाइट का मुख्य कार्य है। ल्यूकोसाइट का मुख्य कार्य क्या है? ऑप्शन है ऑक्सीजन का वहन, रुधिर स्राव को रोकना, कीटाणुओं से सुरक्षा प्रदान करना, उपरोक्त सभी। सही उत्तर है कीटाणुओं से सुरक्षा प्रदान करना। ल्यूकोसाइट का मुख्य कार्य कीटाणुओं से सुरक्षा प्रदान करना है। जो ल्यूकोसाइट होता है इसका जो मुख्य कार्य होता है ये कीटाणुओं से सुरक्षा प्रदान करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर का थक्का मुख्यतः किसका बना होता है? रुधिर का थक्का जो होता है ये मुख्यतः किसका बना होता है? ऑप्शन है एल्ब्यूमिन का, ग्लियो ग्लोब्यूलिन का, मायोग्लोबिन का, फिब्रिन का। सही उत्तर है फिब्रिन का। रुधिर का थक्का जो होता है ये मुख्यतः फिब्रिन का बना होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रुधिर का जो थक्का होता है ये मुख्यतः फिब्रिन का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्रेटिन हार्मोन पाचन तंत्र के कौन से भाग से स्रावित होता है? सिक्रेटिन जो हार्मोन है ये पाचन तंत्र के कौन से भाग से स्रावित होता है? ऑप्शन है छोटी आंत, यकृत, अग्नाशय, गाल ब्लेडर। सही उत्तर है छोटी आंत। सिक्रेटिन हार्मोन जो है ये पाचन तंत्र के छोटी आंत जो भाग है उससे स्रावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य की अक्कल दाढ़ विजडम टीथ है। मनुष्य की अक्कल दाढ़ जो विजडम टीथ है ये कौन सा है? ऑप्शन है प्रथम मोलर, तृतीय मोलर, प्रथम इंसाइजर, तृतीय केनाइन। सही उत्तर है तृतीय मोलर। मनुष्य की अक्कल दाढ़ विजडम टीथ तृतीय मोलर है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मनुष्य की जो अक्कल दाढ़ विजडम टीथ है ये तृतीय मोलर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइलिन एंजाइम पाया जाता है। टाइलिन एंजाइम कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन है लार, अग्नाशयी रस, जठर रस में, आंतरिक रस में। सही उत्तर है लार में। टाइलिन एंजाइम जो है ये लार में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक का स्रावण किस ग्रंथि द्वारा होता है?
हाइड्रोक्लोरिक एसिड का स्रावण किस ग्रंथि द्वारा होता है? ऑप्शन है कार्डियक ग्रंथि, इसोफेजियल ग्रंथि, पाइलोरिक ग्रंथि, फंडिक ग्रंथि। सही उत्तर है फंडिक ग्रंथि। H C L hydro hydrogen chloride का जो स्रावण है ये फंडिक ग्रंथि के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लार सलाइवा है, लार सलाइवा लार सलाइवा क्या है? ऑप्शन है अम्लीय, क्षारीय, सी दोनों ए व बी, डी हल्का क्षारीय। सही उत्तर है हल्का क्षारीय। लार सलाइवा जो है ये हल्का क्षारीय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट का पाचन किस एंजाइम के द्वारा होता है? कार्बोहाइड्रेट जो होता है इसका पाचन किस एंजाइम के द्वारा होता है? ऑप्शन है पेप्सिन के, लाइपेज के, एमाइलेज के, स्टीएप्सिन के। सही उत्तर है एमाइलेज के। कार्बोहाइड्रेट का पाचन एमाइलेज जो एंजाइम है इसके द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस अंग से स्टेंसन नलिका निकलती है? कौन सा अंग है जिससे स्टेंसन नलिका निकलती है? ऑप्शन है जठर ग्रंथि से, लार ग्रंथि से, वलकुट से, प्रमस्तिष्क से। सही उत्तर है लाल ग्रंथि से। लार ग्रंथि वो अंग होता है जिससे स्टेंसन नलिका निकलती है। स्टेंसन नलिका जो है ये लार ग्रंथि से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे का सबसे अधिक अवशोषण किस अंग में होता है? लोहे का जो सबसे अधिक अवशोषण है वो कौन से अंग में होता है? ऑप्शन है अमाशय, छोटी आंत, कोलन, यकृत। सही उत्तर है छोटी आंत। लोहे का सबसे अधिक अवशोषण छोटी आंत जो अंग है इसमें होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में कुल कितनी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं? मानव शरीर में कुल कितनी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं? ऑप्शन है पांच जोड़ी, दो जोड़ी, तीन जोड़ी, चार जोड़ी। सही उत्तर है तीन जोड़ी। मानव शरीर में कुल तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटी आंत के विभिन्न भागों का क्रम है। छोटी आंत के विभिन्न भागों का क्रम क्या है? ऑप्शन है ग्रहणी, जेजुनम, इलियम, ग्रहणी, इलियम, जेजुनम, जेजुनम, ग्रहणी, इलियम, इलियम, जेजुनम, ग्रहणी। सही उत्तर है ग्रहणी, जेजुनम, इलियम। छोटी आंत के विभिन्न भागों का क्रम होता है ग्रहणी, जेजुनम, इलियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्नाशयी रस का स्रावण अग्नाशय की किन कोशिकाओं द्वारा होता है? अग्नाशयी रस होता है इसका स्रावण अग्नाशय की किन कोशिकाओं के द्वारा होता है? ऑप्शन है एसिनी, अल्फा, बीटा, डेल्टा। सही उत्तर है एसिनी। अग्नाशयी रस का स्रावण अग्नाशय की एसिनी कोशिकाओं द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलन का मुख्य कार्य है। कोलन का मुख्य कार्य क्या है? ऑप्शन है भोजन का पाचन, कैल्शियम का अवशोषण, द्रव का संरक्षण, वसा का संरक्षण। सही उत्तर है द्रव का संरक्षण। कोलन का मुख्य कार्य द्रव का संरक्षण है। द्रव का संरक्षण कोलन का मुख्य कार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में बदलना क्या कहलाता है? ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में बदलना क्या कहलाता है? ऑप्शन है ग्लाइकोलाइसिस, ग्लाइकोजिनोलाइसिस, ग्लाई ग्लूकोनियोजेनेसिस, ग्लाइकोजेनेसिस। सही तरह ग्लाइकोजेनेसिस। ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में बदलना ग्लाइकोजेनेसिस कहलाता है। अगर ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में जब चेंज होता है तो उसको ग्लाइकोजेनेसिस कहते हैं। तो यहाँ पे तीस महत्वपूर्ण प्रश्न बताए गए हैं जो कि विभिन्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे कि उत्तराखंड और अन्य स्टेट्स के लिए होने वाले staff nurse, B S C nursing, NEET, paramedical और अन्य कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए उपयोगी हैं। और जो कैंडिडेट्स विभिन्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं और इसके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पीडीएफ नोट्स लेना चाहते हैं, ऑनलाइन कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हैं, वो nine four one one five one three nine seven four पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। और प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए एक WhatsApp group बना रखा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियोज मिलते रहें और विभिन्न जॉब्स और एडमिशंस के लिए जो नए अपडेट्स आते हैं उसकी जानकारी मिलती रहे। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।